बहुत बहुत स्वागत है आपका। Thank you very much for coming to the session. तो आज की प्रैक्टिस हम शुरू करते हैं। देखिए, ट्रांसलेशन और नेचुरली एक फीलिंग को एक्सप्रेस कर पाना, दोनों में बहुत बड़ा अंतर है। तो आज हम कुछ ऐसे sentences यहाँ पर प्रैक्टिस करेंगे जिसमें हमें जोर देके फीलिंग के साथ बोलना पड़ता है। वहीं तो मैं उससे मिला था, उसी के साथ तो मैं रहता हूँ, उसी ने तो ये सब मुझे बताया है। हमें एक शब्द पे जोर देना होता है, उस शब्द पे जोर देते समय सेंटेंस को किस तरीके से फॉर्म करना है। फॉर्मेशंस देखेंगे, structures देखेंगे और हर सेंटेंस का ग्रामर साथ के साथ डिस्कस करते हुए चलेंगे। So I be sharing my screen with you. Screen में आपके साथ मैं शेयर कर देता हूँ। देखिए, प्रैक्टिस करने का सबसे अच्छा तरीका क्या है, you just test your English while watching the video. ज़्यादा sentences नहीं है, अपने English को टेस्ट करिए कि एग्जैक्ट जिस शब्द पे जोर दे करके हम कह रहे हैं बात, आप उसके हिसाब से सेंटेंस फॉर्म कर पा रहे हैं या फिर नहीं। जैसे कि मैं स्कूल में था और तभी मैं उससे मिला था। जब हम कह रहे हैं तभी, तो तभी जोर दे रहे हैं तब पर, मैं स्कूल में था और तभी मैं उससे मिला था। देखिए, अगर ट्रांसलेशन करें, मैंने एक ट्रांसलेशन टूल को यूज़ किया इस सेंटेंस को ट्रांसलेट करने के लिए, उसने सिंपल कह दिया I was in school when I met him. इसका मतलब एक्चुअल में ये हो गया मैं स्कूल में था जब मैं मिला, right. I was in school when I met him. लेकिन मेरा यहाँ पर जो फीलिंग जोर दे के बताने का तात्पर्य मेरा क्या था कि I was in school and that's when I met him. मान के चलिए कोई मुझसे पूछने लग जाए कि भैया आपका कितने दिन से दोस्त है, अब मैं उसको बताऊं मैं स्कूल में था यार तभी मैं इससे मिला था। So I was in school that's when I met him, यानी उसी टाइम उससे मिला। देखिए, मैसेज दोनों का लगभग वही है कि भाई आप मिले थे किसी से स्कूल में थे तब, लेकिन कहने का जो लहजा है, कई बार ऐसा होता है कि हम फीलिंग को एक्सप्रेस करना चाहते हैं, बिना फीलिंग के जब आप सेंटेंस बोल देते हैं तो या तो उसका मीनिंग दूसरा निकल के चला जाता है या फिर इनकरेक्ट हो जाता है, राइट। तो दोनों तरीके से कहा जा सकता है। बताने का तात्पर्य यह है कि आप इन फीलिंग्स को समझिए कि शब्द पे जोर देने के लिए क्या क्या हम यूज कर रहे हैं। जब हम समय पे जोर दे रहे हैं उसी वक्त, so I was in school and that's when I met him, तभी मैं उससे मिला था जब मैं स्कूल में था। देखिए, अब यहाँ पर अगर मैं जगह की बात करनी पड़ जाए, हम एक ही क्लास में थे इसीलिए हम दोस्त बन गए। यहाँ पर हम कह रहे हैं, रीजन बता रहे हैं, हम एक ही क्लास में थे और इसीलिए, यहाँ पर हम वजह की बात कर रहे हैं, एक ही क्लास में थे और इसीलिए हम दोस्त बन गए। देखिए, सिंपल तरीके से कह करके देखिए, we were in the same class so we became friends. We were in the same class so we became friends. So जब हमने कह दिया इसलिए हम दोस्त बन गए, बिल्कुल जनरल आपने बात कह दी, राइट, इस वजह से दोस्त बन गए। लेकिन यहाँ पे फीलिंग भरते जाएंगे धीरे धीरे, जैसे कि we were in the same class and that's how we became friends. That's how यानी इस तरीके से हम दोस्त बने कि हम एक ही क्लास में समय बिताया करते थे। We were in the same class and that's how we became friends, right, इस तरीके से हम दोस्त बन गए। लेकिन इसी की जगह फिर ये भी कहा जा सकता है, मीनिंग आपको खुद से समझना पड़ेगा, कॉमन फैक्टर ढूंढिए, थोड़ा में फर्क क्या है, क्योंकि हिंदी से ट्रांसलेशन नहीं किया जा सकता। फीलिंग को समझिए कौन से शब्द से क्या फीलिंग दे रहे हैं हम। We were in the same class and that's the reason, यही वजह है, we were in the same class that's the reason we became friends, यानी इस वजह से हम फ्रेंड्स बन गए, तो that's the reason कह देते हैं। या फिर एक और तरीके से इसी चीज को आप बोल करके देखिए, we were in the same class and that's why we became friends. देखिए, that's why, that's the reason, so and that's how, फर्क क्या है कि आप हर जगह पर दैट्स लगा रहे हैं, यानी कि ये जो पहला वाला जो सेंटेंस आपने कहा कि ये रीजन है we were in the same class और यही है रीजन, दैट इज जो पहले का that is the reason we became friends, that is why, यही है जिस वजह से हम बन गए दोस्त, that is why we became friends. जैसे कि we were in the same class, that's when we became friends, यानी उसी समय हम बने। So we were in the same class जब हमने कहा, यानी वही समय, उसी समय। So we were in the same class, that's when we became friends, उसी समय हम फ्रेंड्स बने, राइट। देखिए अब अगले सेंटेंस को एक बार आप ट्राई करिए। मैं दिल्ली गया था और वहीं से मैंने ये मोबाइल खरीदा। अब मैं यहाँ पर जोर दे करके कह रहा हूँ सेंटेंस पर, मैं दिल्ली गया था और वहीं से मैंने मोबाइल खरीदा था। So I went to Delhi and that's where. तो हर जगह पे आप क्या कर रहे हैं कि आप पहले वाले सेंटेंस को दोबारा लेकर के आ रहे हैं दैट्स लगा के, वही वही जगह है तो वेयर, टाइम है तो व्हेन, और बंदे की जब बात होगी तो अलग तरीके से। So I went to Delhi last year and that's where I bought this phone, वहीं से तो मैंने ये मोबाइल खरीदा था, ये वही जगह है। So I went to Delhi and that's where I bought this phone, right. अगर मैं कहने लग जाऊं मैं 2000, अ, मैं कहूं मैं पिछले साल दिल्ली गया था और तभी मैंने मोबाइल खरीदा था। So I went to Delhi last year and that's when I bought this mobile, right. देखिए तो करना क्या है कि एक ही स्ट्रक्चर है, बस उसमें नाम, जगह, बंदा, व्यक्ति बदलेगा थोड़ा। जब हम व्यक्तियों की बात करते हैं तो थोड़ा अलग तरीके से कहेंगे। जैसे सेंटेंस को बोल करके देखिए, कल एक लड़का मेरे घर आया था और उसी ने मुझे तुम्हारे बारे में बताया। अब यहाँ पर हम कर रहे हैं बात व्यक्ति की। कल एक बंदा मेरे घर आया, उसी ने मुझे तुम्हारे बारे में बताया। देखिए, a guy came to my house yesterday, a guy, a boy came to my house yesterday and he is the one who told me about you. He is the one who told me about you आप कह सकते हैं, या फिर आप एक और दूसरे तरीके से कह सकते हैं। ये एक बिल्कुल सही तरीका है। ही इज द वन जब आप कह रहे हैं वही व्यक्ति, वही व्यक्ति, he is the one, right. I am the one who called you yesterday, मैंने ही तुमको कॉल किया था। इसको दूसरे तरीके से भी कह सकते हैं। देखिए, एक guy came to my house yesterday and he is the one who told me about you, उसी ने मुझे तुम्हारे बारे में बताया। या फिर मैं कह सकता हूँ एक guy came to my house yesterday and that's who told me about you. A guy came to my house yesterday and that's who told me about, uh, told, told me about you, वही है जिसने तुम्हारे बारे में मुझको बताया। तो that's where, that's when, that's how, that's the reason की जगह दैट्स हु लग गया, क्योंकि हम व्यक्ति की बात कर रहे हैं, ह्यूमन बीइंग के लिए हम हु लगा देते हैं, right. So a guy came to my house yesterday and that's who told me about you, जिसने मुझे तुम्हारे बारे में बताया। शायद तुम रमेश को जानते हो, मैं उसी के साथ रहता हूँ। अब आपको कहना है शायद तुम रमेश को जानते हो, मैं उसी के साथ रहता हूँ। देखिए, you probably know Ramesh, you probably know Ramesh, that's who I live with. क्या जब व्यक्ति की बात हो रही है, that's who I live with. अगर मैं कहने लग जाऊं शायद तुम, विकासपुरी के बारे में जानते हो? विकासपुरी एक जगह है दिल्ली में, शायद तुम विकासपुरी का नाम तुमने सुना हो, शायद तुम विकासपुरी के बारे में जानते हो, वहीं तो मैं रहता हूँ। So you probably know about Vikaspuri, you probably know about Vikaspuri, that's where I live, right. अब मैं किसी के साथ रहता हूँ, so you probably know about Ramesh, that's who I live with, उसी के साथ तो मैं रहता हूँ, राइट। एक और तरीके से बोला जा सकता है, you probably know Ramesh, he is the one I live with, वही है जिसके साथ रहता हूँ, और दैट्स हु, वही तो है जिसके साथ रहता हूँ। बहुत ज़्यादा फर्क नहीं पड़ रहा है, इंटरचेंजेबली यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं, बस थोड़ा सा फीलिंग को समझना पड़ेगा। देखिए एक्चुअल में समझ में कैसे आता है, मैं इसको सबसे समझने का सबसे बेस्ट तरीका आपको बताऊँ कि जब आप रियल टाइम में sentences सुनेंगे, अभी भी क्या हो रहा है ना कि ये सिचुएशन नहीं है, सिर्फ sentences हैं। जब आप रियल टाइम में बात कर रहे होंगे, आगे पीछे किस लहजे में बात हो रही है, सामने वाले ने क्वेश्चन करा है उसका आंसर कर रहे हैं, या अपनी तरफ से स्टोरी टेलिंग कर रहे हैं, उस चार पांच sentences के साथ बोला जा रहा है, तो पहले बोला गया सेंटेंस आगे बोला गया सेंटेंस के हिसाब से बीच वाला जो सेंटेंस है वो फॉर्म किया जाता है, एग्जैक्ट फीलिंग क्या देना चाह रहे हैं। और उसको सीखने के लिए अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए तो प्लीज़ चैनल को subscribe जरूर कर लीजिएगा। और दूसरा, आप हमारी live classes ज्वाइन कर सकते हैं। देखिए उसका सबसे बड़ा फायदा क्या है, वहां पे आप दूसरे पार्टिसिपेंट्स के साथ रियल टाइम में प्रैक्टिस कर सकते हैं। सब-, सबसे पहले हम आपको अपने practice group में ज्वाइन करेंगे, वहां पर पूरा दिन छोटी-छोटी कॉन्वर्सेशन चलती रहती है, वहां आप चैटिंग कर सकते हैं, फ़ोन पे बात कर सकते हैं, ग्रुप कॉल का ऑप्शन होता है, कोई भी व्यक्ति ग्रुप कॉल स्टार्ट कर सकता है। तो जब भी टाइम मिले ग्रुप कॉल ज्वाइन करिए, चार पांच लोगों के साथ बातें करेंगे बैठ के, तब आपको रियल टाइम में रिस्पॉन्ड करने की आदत पड़ेगी, पता चलेगा सिचुएशन के हिसाब से कॉमनली कौन सा वर्ड यूज होगा और कौन सा स्ट्रक्चर यूज होगा। मान के चलिए ग्रुप में ऐसे ही छोटा-छोटा कॉन्वर्सेशन चलता रहता है, कोई पूछ लेता है कि where did you buy these headphones, where did you buy these headphones. अब, अ, मैं अगर कह दूं कि I bought these headphones in Delhi, मैंने दिल्ली में खरीदे थे। अब सामने वाला कह देता कि that's where I bought mine, that's where I bought mine. तो that's where I bought mine तभी निकल के आएगा, अ, जहां पर आप एग्जैक्ट सिचुएशन में रिस्पॉन्ड कर रहे होंगे। अगर एक इंडिविजुअल सेंटेंस बोलूंगा तो कहूंगा I bought my headphones in Delhi, right, लेकिन वो वहां पर फिर मजा नहीं आएगा। मीनिंग तो वही है कि हेडफोन दिल्ली में खरीदे हैं। मैं नॉर्मल सेंटेंस कह दूं I bought my headphones in Delhi, वो फीलिंग नहीं आएगी। जबकि मैं उस सिचुएशन में क्या कह रहा हूं, that's where I bought mine, यानी मैंने अपने भी वहीं से खरीदे। गेटिंग माय पॉइंट? तो रियल टाइम में बात करना बहुत जरूरी है, तो समझ में आएगा स्ट्रक्चर। सिर्फ ग्रामर के रूलों, रूल्स के पीछे अगर पढ़ते रहेंगे तो फिर मजा नहीं आएगा, राइट। तो वहां पे प्रैक्टिस करने के लिए आपको प्रैक्टिस पार्टनर्स मिल जाएंगे। दूसरा, फिर शाम को live classes होती है, वहां पर भी we simply come together every evening and we discuss some complicated grammatical rules and sentence structures की फीलिंग नहीं पहुंच पा रही है, सेंटेंस बन नहीं रहा है, कोई ग्रामर का रूल समझ नहीं आ रहा, डाउट क्लियरिंग सेशन होते हैं। पंद्रह बीस दिन में पूरी ग्रामर समझ में आ जाएगी, ज़्यादा नहीं चालीस पैंतालीस बेसिक से लेकर एडवांस तक पूरा मिला लें तो ग्रामर के रूल्स हैं, वो भी ग्रामर के रूल्स भी नहीं, शब्द हैं, उनके मीनिंग पर्पस समझ में आ जाएंगे। और fluency के लिए sentences को आदत में डालने के लिए प्रैक्टिस पार्टनर्स मिल जाएंगे, जिनके साथ जितनी चाहें जब चाहें प्रैक्टिस करिए। और रही बात फीस की, बहुत ही छोटा सा मिनिमल अमाउंट चार्ज करते हैं, तो आप मुझे व्हाट्सएप कर दीजिएगा, बाकी चीज़ें आप वहाँ पे डिस्कस कर सकते हैं, right. Let's get back to it now कि इसी तरीके से तो मैं भी प्रैक्टिस करता हूँ। देखिए जैसे यहाँ पर हमने कहा you probably know Ramesh, you probably know Ramesh, he is the one I live with, यानी कि उसी के साथ तो मैं रहता हूँ। इसी तरीके से तो मैं भी प्रैक्टिस करता हूँ, आपको ये सेंटेंस कहना है, इसी तरीके से तो मैं भी प्रैक्टिस करता हूँ। तरीके की बात कर रहे हैं, सो दैट्स हाउ, I practice too, that's how I practice too. ये टू पता है हम कहाँ पर यूज़ करते हैं? वहाँ पर यूज़ करते हैं जब सामने वाले के साथ सेम सेंटीमेंट आप शेयर करते हैं। मान के चलिए कि अगर कोई कहे कि मैं English सीखने के लिए नॉवल पढ़ता हूँ, I read novel for learning English, right. अब सामने वाला कहेगा that's how I practice too, उसी तरीके से तो मैं भी करता हूँ, राइट। तो कहने का तात्पर्य बस यही है कि आपको रियल टाइम में बात करनी पड़ेगी तो पता चलेगा कि एक बात को जब चार तरीके से कहा जा रहा है तो चारों तरीके में फीलिंग क्या है, राइट। अब देखिए इसी तरीके से एक और सेंटेंस को ट्राई करिए बोलने का। मैं भी ऐसी प्रैक्टिस करता हूँ जैसे तुम करते हो। देखिए यहाँ कह दिया that's how I practice too, इसी तरीके से तो मैं भी करता हूँ, लेकिन नीचे वाले सेंटेंस में क्या कर रहे हैं कि थोड़ा सा एक वर्ड ऐड कर रहे हैं हम कि मैं भी ऐसी प्रैक्टिस करता हूँ जैसे तुम करते हो, जब सामने वाले को भी इंक्लूड कर रहे हैं, राइट। देखिए स्ट्रक्चर को समझिएगा, पहले आप भी खुद ट्राई कर लिया करें अपने शब्दों में। एक बात को कई तरीके से कहा जा सकता है, जैसे हमने कहा I practice the same way you do, I practice the same way you do. जरूरी नहीं है ऊपर वाला भी सेंटेंस कहा जा सकता है this is how I practice too, यानी मैं भी ऐसी करता हूं, लेकिन टू जब लगाया इसका मतलब डेफिनेटली यही है कि सामने वाले की तरह, राइट। लेकिन डिपेंड करेगा कि आपको उसने ऑलरेडी एक सेंटेंस बोल रखा है तो आप ये कह सकते हैं, उसने अपना तरीका बताया आपको मैं ऐसे ऐसे प्रैक्टिस करता हूं तो कह सकते हैं that's how I practice too, मैं भी ऐसी प्रैक्टिस करता हूं जैसे आप। ये टू का मतलब हो गया जैसे आप, राइट। और नीचे वाला सेंटेंस इंडिविजुअल है, I practice the same way you do, ये उसने आपको कुछ भी नहीं बताया, बस आपको कहीं से पता चल गया तो आप ये वाला सेंटेंस कह सकते हैं नीचे वाला कि जैसे तुम करते हो वैसे मैं करता हूँ, so I practice the same way you do, right, getting my point. तो अगर रिस्पॉन्ड कर रहे हैं तो ये काम करेगा, और अगर आप इंडिविजुअल सेंटेंस बोल रहे हैं तो ये काम करेगा। अब ये चीज़ें ऐसे समझने से ज़्यादा बेहतर है कि भाई आप रियल टाइम में प्रैक्टिस करिए किसी के साथ में, ऑटोमेटिकली अपने आप निकल के आएंगे सेंटेंसेस, राइट। अब देखिए एक सेंटेंस बोल के देखिए, मेरे दिन में आठ क्लासेस होती हैं, इस वजह से मैं शाम तक थक जाता हूँ। तीन चार तरीके से कहते हैं, बस फीलिंग आप समझिए कि किससे ज़्यादा जोर दे रहा हूँ और क्या फीलिंग है सारे के सारे सेंटेंसेस में। मेरी दिन में आठ क्लासेस होती हैं, इसकी वजह से मैं शाम तक थक जाता हूँ। See I have eight classes a day, I have eight classes a day. अब देखिए यहाँ छोटे छोटे कंफ्यूजन हो जाते हैं। I have eight classes in a day भी कहा जा सकता है, राइट। I have की जगह I teach eight classes a day भी कहा जा सकता है, I teach eight classes during the day भी कहा जा सकता है, a day, in a day, during the day. तो ये होता क्या है, जब हम दस बारह लोगों के साथ जब आप प्रैक्टिस करेंगे तो कोई इस तीनों अपने अपने तरीके से कहेंगे तो पता चलेगा अच्छा इतने तरीके से कोई व्यक्ति इस बात को कह रहा है, और जो कंफ्यूजन रह जाता है कि कौन सा बेटर है कौन सा वाला गलत है, वो लाइव सेशन में आकर के डिस्कस हो जाता है, right. So I have eight classes a day, so I get tired by the evening, यानी कि शाम के वक्त तक, तो बाय द कह दिया कि बाय द इवनिंग यानी शाम तक थक जाता हूँ, राइट। एक और तरीके से इसी चीज़ को बोल करके देखिए, I have eight classes a day, That's why I get tired by the evening, यानी कि ये रीजन है इस वजह से। So that's why I get tired by the evening. यहाँ पर यह भी कहा जा सकता है that's how I get tired by the evening, यानी कि I have 8 classes a day, that's how I get tired by the evening, that's the reason I get tired by the evening. तो कहने का तात्पर्य ये है 300 करीबन structures हैं, ज़्यादा होता नहीं है सीखने का, बस हमें उसका अप्रोप्रिएट यूज़ पता होना चाहिए कि कौन सी सिचुएशन में बोला जाएगा। क्योंकि आप एक फिल्म देखने बैठ जाइए English की, आप देखेंगे कि, अ, उसके अंदर वही घुमा फिरा करके सेंटेंसेस, वही वर्ड्स और वही ग्रामर के रूल्स यूज़ हो रहे होते हैं, थोड़ा अलग-अलग करके, राइट। जैसे कि जो मन करे वो करो। अब मेरे को किसी को कहना है जो मन करे वो करो, देखिए do whatever you feel like, ये फीलिंग अलग है, लेकिन इसमें समझिए एक और सेंटेंस है, दोनों में बस फीलिंग समझनी है। Do whatever you want to, right, do whatever you want कह के भी छोड़ा जा सकता है, टू हटा दो, do whatever you want, right, do whatever you want to जब मैंने कहा यानी वो अटका हुआ है उसी काम पे, उसमें काम पे एम्फेसाइज करके कह दिया do whatever you want to, do whatever you feel like. तीनों में थोड़ा सबटल सा डिफरेंस है, जो करना चाहो वो करो। Look at the next sentence, यही तो मैं तुमसे सुनना चाहता था, यही तो, यही तो मैं तुमसे सुनना चाहता था। देखिए आप कितनी चीजें कह सकते हैं यहाँ पर, that's exactly what I wanted to hear from you. जब हमने कहा दैट्स एग्जैक्टली, बिल्कुल यही चीज, व्हाट ये वही चीज है, दैट्स एग्जैक्टली का मतलब हो गया ये वही चीज है जो, यहाँ पर जो कह रहे हैं व्हाट, इसका मतलब है जो। So that's exactly what I wanted to hear from you, यही चीज है जो मैं तुमसे सुनना चाहता था। एक थोड़ा शॉर्ट में बोल करके देखिए, that's what I wanted to hear from you. तो जो हम यहाँ पर दैट्स कह रहे हैं, दैट्स का मतलब है यही, जोर दे रहे हैं, यही जो पहले वाला सेंटेंस बोला गया है उस पर जोर दे रहे होते हैं। दैट्स वेयर यानी यही तो है जहां, दैट्स व्हेन यही तो है जब। गेटिंग माय पॉइंट? जैसे कि, अ, मैं आपसे कहूं I wake up at, uh, 5 o'clock in the morning, I wake up at 5 o'clock in the morning. अब आपको कहना है मैं भी तो इसी टाइम उठता हूं, मैं भी तो इसी टाइम उठता हूं। I want you to write this sentence in comments in English, लिखिएगा, राइट। मैंने आपसे कहा I wake up at 5 o'clock in the morning, आपको कहना है मैं भी तो इसी टाइम से उठता हूँ, राइट। लिखिएगा, टेक अ पॉज और लिखिएगा जरूर। और उसके बाद में अगला सेंटेंस देखिए, जैसे कि मैं वही तो हूँ जिसने तुम्हें कॉल किया था। देखिए दोनों तरीके से कह सकते हैं, मैं वही तो हूँ जिसने तुम्हें कॉल किया था। So I am the one who called you yesterday. I am the one कह दिया जाएगा, यानी कि मैं वही हूँ। जब व्यक्ति की हम बात कर रहे हैं, I am the one, he is the one कहना काफी ज्यादा कॉमन है, ये वही है, राइट। एक और तरीके से कह सकते हैं दैट वाज आई, वो मैं ही था। देखिए आई एम द वन, मैं वही तो हूँ, दैट वाज आई, वो मैं ही था। Who called you yesterday, that was I who helped you, मैं ही था जिसने तुम्हारी हेल्प करी थी। दैट वाज आई के जगह दैट वाज मी भी कहा जा सकता है। आई और मी थोड़ा कैजुअल और फॉर्मल का केवल फर्क है। So that was me who called you, me और I, you can see either of them, दोनों कहे जाते हैं। मी, इस कंडीशन में कोई गलती नहीं है, राइट। जैसे कि मैं तुम्हारा मॉल में इंतजार कर रहा था, एक सेंटेंस है, मैं तुम्हारा मॉल में इंतजार कर रहा था, ये मैंने आपसे कहा I was waiting for you at the mall, right, I was waiting for you at the mall. अब आपको इस चीज़ को आंसर करना है, राइट। वहीं तो मैं भी तुम्हारा इंतजार कर रहा था, ये आपको लिखना है कमेंट सेक्शन में English में। तो मैंने कहा I was waiting for you at the mall, मैं तो मॉल में इंतजार कर रहा था, आपको कहना है वहीं तो मैं भी इंतजार कर रहा था तुम्हारा। आप इसको सेंटेंस को लिखिएगा, साथ में मुझे फीडबैक दीजिएगा कि इससे थोड़ी बहुत आपको सेंटेंस स्ट्रक्चर समझने में या कोई भी चीज़ हेल्प मिली या नहीं मिली, और प्रैक्टिस करते रहें। बाय।